C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 3 की हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक वीणा।
अध्याय नौ प्रकृति पर्व -फ़ूलदेई। पृष्ठ तिहत्तर। मिलकर पढ़िए।
जानकी बहुत ही प्रसन्न थी। कल वह अपने सभी मित्रों के साथ फूलदेई पर्व के लिए जाएगी। अगले दिन इसकी ईजा यानी माँ ने उसे सुबह-सुबह उठा दिया। नहा धोकर अपनी छोटी डलिया हाथ में लिए फूल चुनने के लिए वह निकल गई। आँगन में पहुँचते ही उसने हेमा, गीता, राधा, बीर, गोविंद और मनोज को पुकारा। सब हाथ में छोटी-छोटी डलिया लेकर जंगल की ओर निकल पड़े। फूलदेई उत्तराखंड का एक प्रसिद्ध त्योहार है। ये त्योहार बच्चों द्वारा मनाया जाता है, इसलिए इसे बाल पर्व भी कहा जाता है। यह चैत्र मास की संक्रांति के दिन मनाया जाता है। चैत्र माह हिंदू नववर्ष का पहला महीना होता है।
पृष्ठ चौहत्तर।
फूलदेई वसंत ऋतु के आगमन का प्रतीक है। चैत्र ऋतु आते ही ऊंची-ऊंची पहाड़ियों से बर्फ पिघलने लगती है। सर्दियों के ठंडे दिन बीत जाते हैं। उत्तराखंड के सुंदर पहाड़ फूलों से लद जाते हैं। जानकी और उसके मित्रों ने बुरांस, फ्योली अपनी छोटी-छोटी डलियों में इकट्ठे कर लिए। अब ये टोली, जिसे फुलारी कहा जाता है, हर घर के मुख्य द्वार की दहली पर रुकती, अक्षत और फूल डालती और गाती जाती। फूल देई क्षमा देई दैनी द्वार भर भकार, ये दैनी के बारंबार नमस्कार फूले द्वार।
पृष्ठ पचहत्तर।
इसका अर्थ है आपकी देहली फूलों से भरी रहे, मंगलकारी हो, सबको क्षमा प्रदान करें, सबकी रक्षा करें, देहली और घर में समृद्धि बनी रहे, सबके घरों में अन्न के भंडार भरे रहें। सभी घरों में फुलारी के आने की तैयारी की जाती है। घरों को पूर्णतः स्वच्छ करके देहली को गोबर मिट्टी से लीपकर तैयार किया जाता है। फुलारी जब गाकर अपना आशीर्वाद देते हैं तो हर घर से उन्हें चावल, गुड़ और भेंट के रूप में पैसे दिए जाते हैं। जानकी और सभी मित्र दिन भर देहली पूजकर बहुत थक गए थे, पर वे बहुत प्रसन्न थे। इस तरह फूलदेई का त्योहार उत्तराखंड के अलग-अलग क्षेत्रों में आठ दिनों से लेकर महीने भर तक चलता है। बच्चों द्वारा एकत्रित किए गए चावल और गुड़ को मिलाकर बच्चों के लिए हलवा, छोई या साई व पापड़ी जैसे अन्य स्थानीय व्यंजन बनाए जाते हैं।
व्यंजन बनाने के लिए जमा पैसों से घी या तेल खरीदा जाता है। व्यंजन को सब एकत्रित होकर और मिलकर खाते हैं। फ़ूलदेई बच्चों को प्रकृति प्रेम और सामाजिक सद्भाव की सीख बचपन से ही देने का पर्व है। ये त्योहार लोकगीतों, मान्यताओं और परंपराओं से जुड़ने का एक अच्छा अवसर प्रदान करता है। ये प्रकृति तथा संस्कृति से जुड़े रहने की प्रेरणा भी देता है।
बातचीत के लिए एक, त्योहार क्यों मनाए जाते हैं? दो, आपका प्रिय त्योहार कौन सा है? तीन, आप अपना प्रिय त्योहार कैसे मनाते हैं? चार, वसंत ऋतु के आगमन पर भारत में मनाए जाने वाले त्योहार कौन-कौन से हैं? पाँच, उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में माँ को इजा कहकर पुकारते हैं। आप अपनी माँ को क्या कहकर पुकारते हैं? पृष्ठ छिहत्तर।
सोचिए और लिखिए। एक, फुलारी किसे कहते हैं? दो, फुलारी को मिले चावल और गुड़ से क्या-क्या बनाया जाता है? तीन, फ़ूलदेई को बाल पर्व क्यों कहा जाता है? चार, फ़ूलदेई पर्व बच्चों को प्रकृति से कैसे जोड़ता है?
भाषा की बात। यहाँ पर दिए गए चित्र में शिक्षक पूजा से प्रश्न पूछ रहे हैं। पूजा उत्तर देते हुए अपने और मित्रों के बारे में बता रही है। इन दोनों उदाहरणों में पूर्ण विराम, अल्प विराम और प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया गया है। तुम कौन हो? प्रश्नवाचक चिन्ह।
मैं पूजा हूँ। पूर्ण विराम।
तुम्हारे साथ कौन-कौन है? प्रश्नवाचक चिन्ह।
मेरे साथ मेरे मित्र अंजलि अल्पविराम मयंक और निखिल हैं। पूर्ण विराम।
अब इन वाक्यों में इन विराम चिन्हों का उपयोग कर वाक्य ठीक कीजिए। गरिमा को फल खाना बहुत पसंद है। वो अपने मित्र गौरव, दीपक, ममता और नवजोत को भी फल खाने की सलाह देती है। क्या आपको भी फल खाना पसंद है? पृष्ठ सतहत्तर।
पता कीजिए। एक, फ़ूलदेई वसंत ऋतु यानी मार्च अप्रैल में मनाया जाने वाला त्योहार है। ऐसे ही शरद ऋतु सितंबर से अक्टूबर और हेमंत ऋतु नवंबर से दिसंबर में मनाए जाने वाले त्योहारों की जानकारी खोजिए और लिखिए। दशहरा, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। हमारे अवकाश। दो, आपके विद्यालय में मिलने वाले अवकाशों की जानकारी प्राप्त कीजिए और ऋतुओं के आधार पर नीचे दी गई तालिका में लिखिए। पहला भाग अवकाश, दूसरा भाग कब से कब तक, तीसरा भाग कितने दिनों तक। अवकाश ग्रीष्मकालीन अवकाश कब से कब तक, रिक्त स्थान, कितने दिनों तक, रिक्त स्थान। शरदकालीन अवकाश।
कब से कब तक रिक्त स्थान। कितने दिनों तक रिक्त स्थान। शीतकालीन अवकाश। कब से कब तक रिक्त स्थान। कितने दिनों तक रिक्त स्थान।
पृष्ठ अठहत्तर। आइए अपना घर सजाएँ। तीन, फूल देई के दिन घरों को स्वच्छ करके मुख्य द्वार की देहली को गोबर मिट्टी से लीपकर तैयार किया जाता है। आप अपने घर को त्योहारों के लिए सजाने हेतु किन-किन वस्तुओं का प्रयोग करते हैं? रिक्त स्थान। मेरी कलाकारी। एक, फूल, आम और अशोक के पत्तों से या अन्य किसी भी वस्तु के उपयोग से सुंदर तोरण बनाइए। यहाँ पर छह तोरणों के चित्र हैं। पृष्ठ उनासी।
कल्पना कीजिए, एक, मधुरानी एक दिन उद्यान में गई। वह बहुत प्रसन्न थी। वहाँ उसे मिली सूरजमुखी बहन और सूरज मामा। सोचकर लिखिए, वे तीनों आपस में क्या बातचीत कर रहे होंगे? यहाँ सूरजमुखी, मधुमक्खी और सूरज के चित्र हैं। साथ ही उनकी बातचीत के लिए रिक्त स्थान भी दिया गया है। आइए जानें, बुरांस के फूल लाल रंग के होते हैं जो गर्मी के मौसम में आते हैं। ये दिखने में बहुत सुंदर लगते हैं। इनका उपयोग दवाई बनाने के लिए किया जाता है। ये हिमालयी राज्यों में बड़ी संख्या में पाया जाने वाला वृक्ष है। व्योली के फूल वसंत के आगमन की सूचना देते हैं। पीले रंग के होने के कारण इनका नाम व्योली रखा गया है। ये पहाड़ों की सुंदरता के प्रतीक हैं। ये भी औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं।
पृष्ठ अस्सी। इकाई तीन। आओ खेलें पढ़ने के लिए। सुनो भाई गप, सुनो भाई गप, सुनो भाई शप, नाव में नदिया डूबी जाए, चींटी चली बाज़ार को नौमन मल के तेल, ईंटें दो बगल में ले ली, सिर पर धर ली रेल। सुनो भाई गप, सुनो भाई शप, नाव में नदिया डूबी जाए। गधा चढ़ा खजूर पर खाने को अंगूर, पीठ पे उसके नाच रहे थे पाँच पाँच लंगूर। सुनो भाई गप, सुनो भाई शप, नाव में नदिया डूबी जाए। पृष्ठ इक्यासी। हाथी ढम ढम ढोल बजाए, ऊँट खाट पर सोए, बिल्ली सबकी रोटी सेके, घोड़ा कपड़े धोए। सुनो भाई गप, सुनो भाई शप, नाव में नदिया डूबी जाए।
कवि अज्ञात मालती देवी द्वारा संशोधित एवं परिवर्धित।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 3 की हिंदी की ध्वनि पाठ्यपुस्तक वीणा। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ऋचा सयाल, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.